Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे चटपटी स्पाइसी मज़ेदार सी चिकन टिक्का बिरयानी। फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर साढ़े सात सौ ग्राम चिकन के पीसेस को इस तरह से मैंने कट करके अच्छी तरह से धो के इसका पानी नितार के ली हूँ। सबसे पहले हमें चिकन का मैरिनेशन करेंगे। चिकन को हमें एक बॉल में ऐड करके इसमें हमें टेस्ट के हिसाब से एक टेबलस्पून नमक और डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक अक्खा नींबू का रस और दो चम्मच चिकन टिक्का मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला और एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक tablespoon red chilli powder, half चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और देखिए हमें यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम घट गाढ़ा वाला दही इस्तेमाल करना है। फ्रेंड्स, दही को ऐड करके हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स करके लेना है। मिक्स करने से पहले हमें इसमें हाफ कप ऑयल ऐड करना है। ऑयल की जगह आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करके इसको एक घंटे के लिए मैरिनेशन होने रख देंगे। फ्रेंड्स, देखिए हमारा चिकन टिक्का बिरयानी बनाने के लिए चिकन टिक्का का मसाला हमें इस तरह से मैरिनेशन करके रख देना है। कलर के लिए मैंने यहाँ पर पाव टीस्पून रेड कलर ऐड की हूँ। कलर डालना ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करके इसको हमें आधे से एक घंटे के लिए मैरिनेट होने रखेंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर साढ़े सात सौ ग्राम चिकन के लिए साढ़े सात सौ ग्राम बासमती चावल का इस्तेमाल की हूँ। चावल को हमें अच्छी तरह से धो के एक से डेढ़ घंटे के लिए भिगो के लेना है। सबसे पहले हमें चिकन टिक्का बिरयानी बनाने के लिए मैरिनेट किए हुए चिकन को हमें एक कढ़ाई में ऐड करके इसको अच्छी तरह से पका कर लेना है। फ्रेंड्स, देखिए इसको हमें इस तरह से हमें चिकन के पीसेस को कढ़ाई में ऐड करके हमें इसमें ऑयल नहीं ऐड करना है। जो हमने मैरिनेट करने के लिए ऑयल ऐड किया था वही ऑयल में चिकन हमारा पक जाता है। फ्रेंड्स, इसको हमें 10 से 15 मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर इस तरह से हमें चिकन के पीसेस को अच्छी तरह से फ्राई करके लेंगे।
अगर हम इसको मैरिनेट होने के लिए रख देते हैं तो चिकन के पीसेस हमारे बहुत ही अंदर से जूसी और सॉफ्ट बन जाते हैं। Chicken tikka biryani का एक अलग ही मज़ा रहता है। फ्रेंड्स, देखिए इस तरह से हमें चिकन के पीसेस को पका के लेना है और इसका जो मसाला रहता है बहुत ही चटपटा मज़ेदार सा बन जाता है। आप इस तरह से Chicken Tikka Biryani ज़रूर से बनाएं। फ्रेंड्स, देखिए इस तरह से ब्लैक स्पॉट आने तक हमें इसको अच्छी तरह से फ्राई करते हुए ड्राई रोस्ट करके लेना है। फ्रेंड्स, हमें चिकन के पीसेस को एक बॉल में निकाल कर इसी कढ़ाई में हमें इसका मसाला तैयार करके लेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ खड़े गरम मसाले इस तरह से निकाल के ली हूँ। चार हरी इलायची, चार तेज़पत्ता, एक बादियान फूल, चार लवंग, एक टीस्पून शाही ज़ीरा, हाफ टी स्पून काली मिर्च। इन मसालों को हमें आधे मिनट के लिए फ्राई करने के बाद इसमें हमें दो कटी हुई प्याज को ऐड करेंगे। प्याज को हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन आने तक फ्राई करके लेना है। इसमें हमें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करके इसको भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और मैंने यहाँ पर दो से तीन टमाटर को इस तरह से कट करके ली हूँ। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करके टमाटर सॉफ्ट होने तक हमें इसको पकाना है। फ्रेंड्स, अब हमें इसमें मसाले के हिसाब से, ग्रेवी के हिसाब से हमें मसाले ऐड करना है। एक टेबलस्पून रेड चिली पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक टीस्पून काली मिर्च, एक चम्मच हल्दी पाउडर। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे। फिर हमें इसमें एक कप के करीब दही को ऐड करना है। हमें गैस के फ्लेम को लो रखना है। फ्रेंड्स, दही ऐड करके हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए मसाले को पका के लेंगे। Chicken Tikka Biryani बनाने के लिए हमें फर्स्ट स्टेप चिकन को फ्राई करके लेना है। सेकंड स्टेप हमें इसका मसाला तैयार करके लेना है। इस तरह से एक नींबू का रस ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, अगर हम इस तरह से मसाले इस्तेमाल करके step by step chicken tikka biryani बनाएंगे तो Chicken Tikka Biryani हमारी बहुत ही मज़ेदार, लजीज, चटपटी बन जाती है। मसाला हमारा अच्छी तरह से भुनने के बाद हमें चिकन के पीसेस को ऐड करके इसको अच्छी तरह से और पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर इस तरह से पका के लेंगे। मसाला हमारा नीचे से जल न जाए, इसके लिए हमें हाफ कप पानी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स करके इसमें हमें फ्लेवर के लिए छः से आठ हरी मिर्च को इस तरह से दो पीसेस में कट करके ऐड करना है। आप चाहे तो ग्रीन चिली पेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हमें ढक के पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे।
फ्रेंड्स, देखिए हमारा चिकन का मसाला अच्छी तरह से पक के तैयार हो गया है। अब हमें इसको निकाल कर साइड में रखेंगे। फ्रेंड्स, हमें चावल बॉईल करने के लिए एक भगोने में पानी ऐड करके रखेंगे। इसमें हमें कुछ खड़े गरम मसाले इस तरह से ऐड करना है। खड़े गरम मसाले में मैंने यहाँ पर दो से तीन तेज़ पत्ता, चार लवंग, दो हरी इलायची, एक चम्मच काली मिर्च। फ्रेंड्स, इस तरह से हमें ऐड करके दो से तीन चम्मच नमक ऐड करना है। अब हमें इस चिकन को स्मोकी फ्लेवर देने के लिए एक कटोरी रखकर बहकता हुआ कोयला रखेंगे और इसमें हाफ चम्मच घी ऐड करके इसको हमें पाँच मिनट तक ढक के स्मोकी फ्लेवर देना है। पानी में हमारे अच्छी तरह से बॉईल आने के बाद इसमें हमें चावल को ऐड करके 80 परसेंट तक पका के लेना है। पाँच मिनट होने के बाद हमें प्लेट हटा देना है। फ्रेंड्स, अब हमें कटोरी को भी निकाल के साइड में रखेंगे। मैं जिस तरह से चिकन टिक्का बिरयानी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, इस वीडियो को देखकर आप हाफ के जी के क्वांटिटी में ज़रूर से बनाएं। फ्रेंड्स, अब हमें चावल का लेयरिंग करने के लिए फर्स्ट जो लेयरिंग रहता है इसको हमें 50 से 60 परसेंट पका के लेना है। इस तरह से हमें हाफ चावल को ऐड करके थोड़ा सा धनिया पत्ता और पुदीना कट किया हुआ और थोड़ा सा फ्राइड अनियन डालकर हमें चिकन के पीसेस को हमें मसाले के साथ इस तरह से ऐड करेंगे। चिकन टिक्का का मसाला हमारा कितना ज़बरदस्त टेस्टी चटपटा बन गया है। हम जो इसको स्मोकी फ्लेवर देते हैं उस वजह से हमारी chicken tikka biryani perfect restaurant style, hotel style बन जाती है। बहुत ही बढ़िया सी ज़बरदस्त स्मोकी फ्लेवर हमारी चिकन टिक्का बिरयानी बनके तैयार हो रही है। इस तरह से हमें चिकन का मसाला ऐड करने के बाद सेकेंड लेयर हमें 80 से 90 परसेंट पके हुए चावल को इस तरह से ऐड करना है और थोड़ा सा धनिया पत्ता पुदीना डालकर थोड़ा सा बिरिस्ता डालना है। और कलर के लिए मैं यहाँ पर एक टेबलस्पून लेमन फूड कलर और थोड़ा सा केसरी कलर ऐड करके चावल को बॉईल करने के वक्त हमने हाफ कप स्टॉक निकाल के रखा था, उसको हमें ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से हमें गैस पर रखकर दो से तीन टेबलस्पून देसी घी ऐड करना है। आप चाहे तो देसी घी की जगह बिरिस्ता बनाया हुआ ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, 15 से 20 मिनट तक मैं इसको लो फ्लेम पर दम दूंगी।
साथ ही साथ मैं यहाँ पर ककुम्बर, प्याज, टमाटर का इस तरह से रायता बनाकर तैयार कर रही हूँ। फ्रेंड्स, 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। Chicken Tikka biryani हमारी अच्छी तरह से बनके तैयार हो गई है। माशाअल्लाह से कितनी ज़बरदस्त बढ़िया सी खुशबू आ रही है। अब मैं इसको प्लेटिंग करके बताऊंगी। फ्रेंड्स देखिए, Chicken Tikka Biryani हमारी कितनी लजीज और मज़ेदार सी बनके तैयार हो गई है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें और साथ ही नोटिफिकेशन वाला बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें। अगर आपको मेरे रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं। चिकन के पीसेस में हमें फ्राई करने के बाद इसको हम जो स्मोकी फ्लेवर देते हैं उस वजह से हमारी Chicken Tikka Biryani एकदम perfect restaurant style, hotel style बन जाती है। लीजिए फ्रेंड्स, हमारी स्पाइसी स्मोकी फ्लेवर चटपटी मज़ेदार सी Chicken Tikka Biryani बनके तैयार हो गई है। मैं जिस तरह से बनाई हूँ Chicken Tikka Biryani, आप भी ज़रूर से बनाएं। आप और अपने फैमिली वालों को इस तरह से बनाकर खिलाएं। फिर मिलते हैं एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. Enjoy.